सभी का हमारे YouTube channel Kanoon ki Awwaz में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बात कर रहे हैं 498 ए की। उससे पहले मैं सबसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अगर हमारे चैनल पे प्लीज़ नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर ले, जिससे मेरे द्वारा जो भी नया वीडियो इस चैनल पे upload करूं उसकी जानकारी या मैसेज आप तक पहुंचे। मैं चाहता हूं कि आपके पास सटीक जानकारी पहुंचे और अच्छी जानकारी आप तक पहुंच सके। अब बात करते हैं, अगर किसी महिला द्वारा किसी भी पुरुष या किसी भी व्यक्ति पर 498 ए का केस फाइल करती है, फाइल होने के बाद वो पुलिस द्वारा दर्ज कर लिया जाता है। दर्ज होने के बाद पुलिस उस व्यक्ति के खिलाफ आरोप सिद्ध कर कर कोर्ट में चालान पेश कर देती है। अब इसके बाद क्या होता है, मान लो चालान पेश होने के बाद वो व्यक्ति मुलजिम बन जाता है, लेकिन उस दौरान जब ट्रायल चलती है केस की, ट्रायल में महिला द्वारा उसे 498 ए का केस साबित करने में नाकाम रहती है, या उस ट्रायल केस में वो व्यक्ति या वो पुरुष अगर ट्रायल के दौरान अपने पक्ष में केस कर लेता है या उस केस में वो बरी हो जाता है, तो वो व्यक्ति क्रूरता के आधार पर उस महिला से तलाक ले सकता है। ये कहा है सुप्रीम कोर्ट ने, क्योंकि अगर महिला किसी पुरुष को झूठे केस में फंसाना चाहती है या झूठा केस करती है तो ये क्रूरता माना जाता है। इसी क्रूरता के आधार पर वो व्यक्ति तलाक की का केस फाइल कर कर क्रूरता के आधार पर वो तलाक ले सकता है, उसे छुटकारा पा सकता है। ये सारी चीजें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, क्योंकि अगर जानबूझकर महिला किसी पुरुष को परेशान करती है, झूठा केस दर्ज कराती है या झूठा दहेज की मांग का केस दर्ज कराती है, तो इसी को ध्यान में रखकर सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है, अगर उस केस में ट्रायल में वो व्यक्ति या पुरुष बरी हो जाता है तो वो क्रूरता मानी जाएगी। उसी क्रूरता के आधार पर वो पुरुष, वो व्यक्ति तलाक ले सकता है, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। इसलिए दोस्तों, अगर आपके साथ इस प्रकार का अन्याय होता है, आपके पर, साथ या अपने दोस्तों के साथ इस प्रकार का अन्याय होता है या झूठा केस दर्ज हो जाता है और आप उसमें बरी हो जाते हैं, तो उसे क्रूरता माना है। क्रूरता के आधार पर आप सेक्शन 13 का केस फाइल कर कर आप तलाक ले सकते हो। कि आपको ये video अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये video अच्छा लगे तो हमें कमेंट्स करके बताएं कि और कुछ जानकारी पाने के लिए हमें कमेंट्स करें और इसी प्रकार नए नए video देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, धन्यवाद।